हे एवरीवन सो आज हम बनाने वाले वो खट्टी मीठी chutney जिसके बिना मतलब सारी चाट रेसिपी अधूरी है। बहुत इजी बनाने वाले हैं और अच्छी बनेगी। सबसे पहले आपने क्या करना है, ड्राई मैंगोज़ लेने हैं जो कि आपको ईज़िली किसी भी स्टोर में मिल जाएंगे एंड इसे एक रात पहले आपने सोक करके रख देना है। फिर ना अच्छे से धो के सोक करना, क्योंकि जिस पानी में हम सोक करेंगे वही हम chutney बनाने के लिए यूज़ करने वाले हैं। तो मैंने टोटल यहाँ पे 1.5 लीटर वाटर यूज़ करा है। नेक्स्ट आपने इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड करनी है। आम को आपको सबसे पहले बॉईल करना है पानी में और उनको एक तरफ करके अच्छा एक पेस्ट बना लेना है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे कुछ स्पाइसेस ऐड करने हैं, जैसे कि देगी मिर्च हो गया, काली मिर्च हो गई, सॉल्ट पाउडर हो गया, ब्लैक पेपर हो गई और ना सेंधा नमक, नॉर्मल नमक और ब्लैक वाला नमक, ये सब मिला के इसमें डाल देना है। फिर एक्स्ट्राज में यहाँ पे आ गया तिल वाइट वाला और थोड़ा सा ना किशमिश, नारियल और डेट्स इसमें डाल देने हैं, खजूर, और इन सबको मिक्स करके आपने इसे स्लो फ्लेम पे पकाना है। और यहाँ पे मैंने टू पॉइंट हाफ कटोरी गुड़ डाला है, ठीक है। नेक्स्ट ये जो हमने आम का पेस्ट बनाया है ना, ये इसी के अंदर डाल दो और थर्टी मिनट्स के लिए आप इसे स्लो फ्लेम पे पकने दो एंड इसे कंटिन्यू स्टर करते रहना, मतलब थोड़ा थोड़ा गैप ले सकते हो, एकदम इसे छोड़ मत देना। फिर ये थिक सी हमारा जो chutney है वो बन के रेडी है। आप इसे एक दो महीने स्टोर कर सकते हो। For more such video like and subscribe.